तो मैं आपको बात बताने वाला था कि Existence Of God की भगवान है या नहीं है। तो इसके लिए एक छोटी सी बात है, छोटा सा किस्सा है, और आप अपने अध्ययन से जोड़ना इसको, आप लोग अपनी स्टडी से इसको जोड़ना। और प्यारे दोस्त एक बात याद रख लेना, एक बात याद रख लेना, स्टडी से आप लोग क्यों कर रहे हैं? स्टडी आप इसलिए कर रहे हैं ताकि आप सक्सेस हो, इसीलिए कर रहे हो ना भाई, यस और नो? आप कहेंगे भैया बिल्कुल हम इसीलिए कर रहे हैं ताकि हम सक्सेस मिले। ये सक्सेस मिलती किसको है? सक्सेस किसको मिलती है? सक्सेस उसको मिलती है जो अपना क्या पूर्ण दे देता है, पूर्ण दे देता है। पूर्ण देने का क्या मतलब होता है? पूर्ण क्या? इंटेंशन, मेहनत, देखना, लगन। तो किस्सा है महाभारत का, बहुत ध्यान से सुनो। आप सब जानते होंगे कि पांडव और कौरवों के बीच में तो जुए में पांडव किसको हार गए? द्रौपदी को हार गए। लेकिन द्रौपदी जिस कॉन्फिडेंस से उस सभा में पहुंची, इस कॉन्फिडेंस से उस सभा में द्रौपदी पहुंची कि भाई वहां पांडव बैठे हुए हैं और वो पंचकन्या जिसको एक अपने ऊपर गर्व था कि मैं किसकी पत्नी हूं, भीम की पत्नी हूं, अर्जुन की पत्नी हूं। तो जब सभा में पहुंची तो सभा में पहुंचने पर जब दुशासन ने कटाक्ष किया तो उन्हें यह उम्मीद थी कि शायद अर्जुन गांडीवधारी मेरे लिए कुछ करेगा, लेकिन अर्जुन की गर्दन क्या है, ऐसी की ऐसी ही रह गई। उसने सोचा कि शायद ये भीम जो है ना, भीम ये गदाधारी, ये शायद सबके सिर फोड़ दें तो कुछ होगा। होपलेस हो गई। होपलेस मतलब कोई आशा नहीं रही। और जब कोई आशा नहीं रही तो फिर उन्होंने सोचा कि ये जो यहां गुरुवर बैठे हुए हैं, कृपाचार्य, द्रोणाचार्य, ये शायद कुछ करेंगे। कुछ नहीं किया, कुछ नहीं हुआ। तब उन्होंने एक अंश मात्र जब साड़ी के एक छोर को पकड़ा दुशासन ने, तो उन्होंने थोड़ा सा भगवान को याद किया। मेरी बात को फोकस करना, क्या बोल रहा हूं मैं, थोड़ा सा भगवान को याद किया। और वो भगवान श्री कृष्ण उस समय थे द्वारिका में, और द्वारिका में रुक्मिणी के साथ खाना खा रहे थे, और खाने का निवाला सिर्फ उनके गले में गया और अटका रह गया। और गले में जब अटका रह गया तो रुक्मिणी ने पूछा कि क्या हुआ, कोई कंकड़ है क्या? उन्होंने बोला नहीं, कोई याद कर रहा। रुक्मिणी ने कहा गॉड प्लीज सेव हर। भगवान, अंग्रेजी में तो नहीं बोली होंगी, भगवान जाकर के उनकी रक्षा करो। तो उन्होंने बोला नहीं, अभी पूरी तरीके से याद ही नहीं किया है, अभी जो फोकस देना था वो फोकस दिया ही नहीं, सिर्फ अंश मात्र याद किया है, पूर्ण तो याद किया ही नहीं है, तो अभी जाने का कोई मतलब ही नहीं बनता। और जब द्रौपदी को यह लगा कि अब इस दुनिया में कोई सहारा नहीं है और ये जो मेरी साड़ी का छोर है, जो आबरू है, अब ये दुशासन इसको, इस चीर हरण को करेगा, तब उन्होंने पूर्णतः ये सोचा कि इस पृथ्वी पर सिर्फ शायद भगवान है। तो उन्होंने भगवान श्री कृष्ण को याद किया और साड़ी का छोर क्या है, वो साड़ी फिर लंबी होती चली गई। तो उन्होंने मनन किया, द्रौपदी ने पूछा भगवान से कि भाई आपने एक पल जो ये देरी की है ना, ये शायद हमेशा के लिए देरी हो जाती।
आप पहले क्यों नहीं आए? भगवान ने क्या कहा कि जो आपको मतलब पूर्ण भक्ति देनी थी वो पूर्ण भक्ति नहीं थी। तो भगवान हो और यही बच्चे स्टडी है, जब तक आप पूर्णतः अपना शत प्रतिशत नहीं दोगे ना, ये नहीं आएगी आपके पास, क्योंकि सरस्वती भी एक देवी है, उसी के पास जाएंगी जो अपना पूर्ण अध्ययन को देगा। ऐसा नहीं जो ये डिसबैलेंस बैलेंस बना रहे हैं, हाँ सब कुछ चल जाएगा पढ़ाई भी हो जाएगी, नहीं, पढ़ाई हो सकती है, एक स्तर तक आप कामयाब हो सकते हो, group D level group C level की नौकरी आप पा सकते हो, लेकिन बहुत ज्यादा कामयाब नहीं हो सकते जब तक आप अध्ययन को क्या नहीं मानोगे, सर्वोपरि नहीं मानोगे, अपना सब कुछ नहीं दे दोगे। थोड़ा सा ध्यान, थोड़ा ज्यादा ध्यान नहीं, पूर्ण ध्यान, सब चीजें इसी से प्राप्त होती है। ऊपर वाला भगवान, आपका ज्ञान, सब कुछ इसी से प्राप्त होगा जब आप अपना सर्वस्व दे दोगे। सर्वस्व का मतलब बाकी किसी चीज की जगह नहीं होनी चाहिए। और मैं तुम्हें बता रहा हूं, ये जो मैंने बोला ना अर्जुन भीम, इसका अर्थ है आपके साथ भी कोई नहीं आएगा। नो वन। तुम्हें लगेगा तुम्हारी मदद के लिए कोई आएगा, कोई नहीं आएगा, नो वन। आप कामयाब हो गए या आपने क्या बोलेंगे उस भगवान को प्राप्त कर लिया, भगवान से मतलब उस ज्ञान को आपने प्राप्त कर लिया, तो आप ताकतवर हैं, आपके साथ ज्ञान है, भगवान है आपके साथ, तो देवी है। जब देवी आपके साथ है तो आप सबसे मजबूत हो। तो उसके लिए काम करते रहिए, अपना ध्यान रखते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, जय मां सरस्वती।